नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को दसवीं पास की ऐसे भर्ती बताने वाला हूं जिसमें और कुछ भी क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए। यानी कि आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको टाइपिंग नहीं आता है कोई प्रॉब्लम नहीं, आपका हाइट कम है कोई प्रॉब्लम नहीं, आप पीएच कैंडिडेट है कोई प्रॉब्लम नहीं। और इस भर्ती में ना सेंट्रल गवर्नमेंट की पहली बात तो ये वैकेंसी है, दूसरी बात सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत सारे विभागों में ये पोस्टिंग देता है। जैसे कि जैसे कि आपको बता दूं ईडी हो गया जो छापामारी करता है, दूसरा हो गया इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो गया, ठीक है, तीसरा हो गया रक्षा मंत्रालय। ऐसे बहुत सारे विभागों में सेंट्रल गवर्नमेंट की ये पोस्टिंग देता है दोस्तों। मैं बात कर रहा हूं मल्टीटास्किंग स्टाफ की, यानी कि Mts भर्ती का। इसका नोटिफिकेशन यानी कि शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हो गया है, exam कब है ये कैलेंडर भी आ गया है दोस्तों। तो इसी वैकेंसी का सारा कुछ आप लोगों को बताने वाला हूं, क्या क्वालिफिकेशन है, पासिंग मार्क्स। एक चीज मैं बता दूं, इसमें पासिंग मार्क्स होता है, उतना आपको लाना ही पड़ेगा, ठीक है। तो पासिंग मार्क्स कितना परसेंट लाना है, ठीक है, सारा कुछ ए टू जेड जानकारी इस भर्ती का बताने वाला हूं। इसमें आप पीएच कैंडिडेट हो तब भी अप्लाई कर सकते हो, फीमेल हो तब भी, मेल हो तब भी, ऑल इंडिया के कैंडिडेट के लिए वैकेंसी है भाई। और इसमें जो पोस्ट की बात करूं वो इस बार दस हजार, ठीक है, दस हजार प्लस आने वाली है, क्योंकि आप सभी को पता है कि बहुत सारे विभागों ने, चाहे रक्षा मंत्रालय हो, चाहे आर्मी का जो है दोस्तों, आप लोगों को सभी पता है, आर्मी के तरफ से एक बयालीस हजार कुछ बनाया हुआ था, बयालीस हजार कुछ का नोटिफिकेशन आया था। इसमें Mts का सबसे ज्यादा पोस्ट एएसआईसी हो सकता है, इसी में भर्ती कर दे। तो बहुत सारे विभागों से ऑलरेडी नोटिफिकेशन जारी करके कितना पोस्ट खाली है ये सबको बता दिया है, ठीक है। तो आपको बता दो, ज्यादातर संभावना ज्यादातर इसी भर्ती में ही शामिल होने वाला है, क्योंकि इसके पहले जो भर्ती हुआ था तो एक में साढ़े बारह हजार पोस्ट था, एक में पंद्रह सौ था। आप सभी को पता है Mts का जो भी exam दिलाए उन सबको कैंडिडेट को एक बार फिर से बता दूं, इस बार भी दस हजार से ऊपर पोस्ट आ रही है आप सभी के लिए। योग्यता चेंज नहीं किया गया है, सिर्फ और सिर्फ 10th पास। आप अगर इस भर्ती में सिर्फ और सिर्फ दोस्तों दसवीं पास है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है दोस्तों। अब एज क्राइटेरिया क्या रहेगी, तो इस पोस्ट के में ना एज की जो क्राइटेरिया है दोस्तों वो है अट्ठारह से पच्चीस साल। तो पच्चीस साल किसका, Mts के लिए, साथ ही साथ सत्ताईस साल किसका, जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का बता रहा हूं, वो आपका हवलदार का, क्योंकि इस Mts के भर्ती के साथ आपका हवलदार की भी वैकेंसी आती है, ठीक है। और इस हवलदार में एक अच्छी बात है, फिजिकल टेस्ट में सिर्फ रनिंग नहीं होता, वॉकिंग होता है दोस्तों। ये एक बड़ी खबरी है, क्योंकि देखिए बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि हवलदार में मतलब उतना फास्ट एज हो जाने के कारण दौड़ नहीं पाता है, या तो उन सभी के लिए एक सुनहरा मौका है, ठीक है। और अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी कैंडिडेट हैं तो स्वाभाविक सी बात है, एससी एसटी हो तो पांच साल की छूट मिलेगा, ओबीसी हो तो तीन साल की छूट मिलेगा, ये आपको मिलेगा। और अगर आप पीएच कैंडिडेट हो दस साल की छूट मिलेगा, किसमें, Mts में, ठीक है। अब देखिए फीस कितना रहेगा, तो इस वैकेंसी में एक बड़ी खुशखबरी है आप सभी को। तो इसमें जो फीस है ना दोस्तों, ठीक है, आपका फी है वो रहेगा दोस्तों जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का कितना रहेगा, सौ रुपए रहेगा दोस्तों, ठीक है। और लेकिन एससी हो गया, एसटी हो गया, पीएच कैंडिडेट हो गया, इन सब का कितना रहेगा, जीरो जीरो रुपए फीस है दोस्तों, ठीक है। और इस वैकेंसी में ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, सबसे पहली बात, ठीक है। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट ऑल इंडिया के इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं, ये एक बड़ी खुशखबरी है। साथ ही साथ एक और चीज मैं बता दूं, एक बार फिर से मैं बता दूं दोस्तों, देखिए इन सभी विभागों में पोस्टिंग देता है, Mts की वैकेंसी है, दसवीं लेवल की है, ग्रुप सी लेवल की पोस्ट है, लेकिन बड़ी अच्छी वैकेंसी है। अब इसमें देखिए, इसमें सिलेक्शन कैसा होता है, सबसे इंपॉर्टेंट ये है। तो सिलेक्शन आपका देखिए दोस्तों, सिलेक्शन प्रोसेस सबसे पहले मैं बता रहा हूं आप लोगों को। सिलेक्शन प्रोसेस सबसे पहले आपको रिटन exam होगा, ठीक है, रिटन exam होगा, फिर आपका फिजिकल टेस्ट होगा। अब फिजिकल किनका होगा, जो हवलदार के लिए रहेगा, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं का होगा, ठीक है। उसके बाद आपका डीवी और प्लस मेडिकल सर्टिफिकेट। तो आपका ये बहुत सारे कैंडिडेट कमेंट करते हैं कि जो मेडिकल होता है, जो मेडिकल सर्टिफिकेट होता है, क्या सर वो वहीं पे जैसे फोर्स में होता है वैसे ही? तो ऐसा नहीं भाई, इसमें इसमें आप डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से भी सबमिट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है सिग्नेचर वगैरह करा करके। तो बस इतना ही आपका सिलेक्शन प्रोसेस है। अब देखिए इस रिटन exam में सिलेबस क्या रहेगा आपका, सिलेबस, ठीक है। तो सिलेबस के बारे में मैं आप लोगों को बता दूं, इसमें सीजन वन और सीजन टू, मतलब पार्ट वन पार्ट टू समझ लीजिए, भाग एक भाग दो, ठीक है। तो इसमें भाग एक में, ठीक है, भाग एक में सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाई करना है आप लोगों को। तो क्वालिफाई कितना परसेंट में आपका क्वालिफाई हो जाओगे ये भी मैं बताऊंगा, क्योंकि ये सब नोटिफिकेशन में रहता है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपका इसमें 40 क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। ये कितना नंबर का रहेगा, 120 नंबर का, ठीक है, 120 मार्क्स का, और निगेटिव नहीं रहेगा। और इसमें टाइम रहेगा आपका 45 मिनट, ठीक है। अब इसमें जो सब्जेक्ट रहेगा, तो पहला सब्जेक्ट को बता दूं दोस्तों, मैथ्स रहेगा, ठीक है। ओनली क्वालिफाई, मेरिट से कोई लेना देना नहीं है। तो मैथ्स में कितना रहेगा, 20 क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, 60 नंबर का। दूसरा रहेगा आपका रीजनिंग, रीजनिंग में कितना रहेगा दोस्तों, ये भी 20 क्वेश्चन रहेगा आपका 60 नंबर का, ठीक है। दोनों आपका 60 60 नंबर हो गया, ठीक है। अब इस ये क्वालिफिकेशन है भाग वन। अब एक ही दिन पेपर होगा, भाग वन और भाग टू। तो इसमें ओनली क्वालिफाइंग मार्क्स है, तो क्वालिफाइंग आपका कितना चाहिए, तो क्वालिफाइंग आपको मैं बता दूं दोस्तों, सबसे पहले तो सबसे पहले है आपका जनरल कैटेगरी का। तो जनरल क्वालिफाई कितना है, तीस परसेंट आगा आपको नंबर लाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप ओबीसी, या फिर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है, ठीक है, तो आपको 25 परसेंट नंबर लाना होगा। और वही एससी या फिर एसटी या फिर अदर जो पीएच कैंडिडेट वगैरह है उन सबके लिए 20 परसेंट नंबर क्वालिफाइंग है इस Mts की वैकेंसी और हवलदार की वैकेंसी में। ये एक बड़ी गुड न्यूज है। अब इसके बाद इसके बाद दोस्तों भाग टू या सीजन टू बोल सकते हो, ठीक है, भाग टू। अब भाग टू में बता दूं, ये आपका रहेगा दोस्तों टोटल 50 क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, 50 क्वेश्चन रहेगा, डेढ़ सौ नंबर का रहेगा, ठीक है, और इसके लिए आपका 45 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा दोस्तों। और एक बड़ी खुशखबरी ये बता दूं, मेरिट इसी से बनेगा और इसमें एक क्वेश्चन मतलब आपका तीन नंबर का, ठीक है। अब तीन नंबर का क्वेश्चन है तो स्वाभाविक सी बात है, इसमें एक प्रश्न देख लीजिए, आपका जनरल अवेयरनेस रहेगा। जनरल अवेयरनेस कितना रहेगा, 25 क्वेश्चन रहेगा 75 नंबर का, ठीक है, 75 नंबर का। दूसरा आपका बता दूं दोस्तों इंग्लिश रहेगा, ठीक है, इंग्लिश कितना रहेगा, 25 क्वेश्चन रहेगा आपका 75 नंबर का। और इसी डेढ़ सौ से आपका मेरिट बनने वाली है दोस्तों। एक बड़ी गुड न्यूज है, क्योंकि देखिए ज्यादातर कैंडिडेट क्या होता था, ज्यादातर कैंडिडेट ये मैथ्स में फेल हो जाता था या मैथ्स में कम स्कोर करता था, जिसके वजह से उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता था। लेकिन इस बार इस बार ऐसा नहीं है, मैथ्स और रीजनिंग इस वैकेंसी के लिए ओनली क्वालिफाइंग के लिए है। और जो कैंडिडेट क्या है, देखिए बहुत सारे कैंडिडेट क्या होते हैं, एसएससी सीजीएल की तैयारी करते रहते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, सीजीएल हो गया या फिर सीएचएसएल हो गया, उनमें मैथ्स और रीजनिंग में क्या है, वो लोग नंबर लाने के लिए पूरा कंप्लीट तैयारी करते हैं। तो उन लोगों का टारगेट यही रहता है कि इसको फाइट न करके उनको टारगेट करे, तो ये लोग सिर्फ उसको क्वालिफाइंग के लिए इसका exam देते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को बता दूं, ज्यादातर कैंडिडेट ये वैकेंसी छोड़ देते हैं और सबसे कम वो लोग वीक किसमें रहते हैं, जनरल अवेयरनेस में उतना ज्यादा माइंड नहीं करते, इंग्लिश में उतना ज्यादा माइंड नहीं करते, उन लोग स्कोर किसमें करते हैं, मैथ्स और रीजनिंग में। तो इसी कारण से हो सकता है दोस्तों कि इसको हटा के सिर्फ क्वालिफाई क्वालिफाइंग कर दिया है और जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश से आपका मेरिट बनेगा। तो ये एक बड़ी गुड न्यूज है। और इससे आपका क्या होगा, आपका जो कट ऑफ है ना वो भी आपका कम जाएगी दोस्तों, कट ऑफ भी आपका कम जाएगी और आप सभी कैंडिडेट के पास मौका भी रहेगा एक सिलेक्शन का, क्योंकि मैथ्स और रीजनिंग में ज्यादा नंबर बहुत सारे कैंडिडेट का आता नहीं था, ठीक है। तो अभी अब उन्हीं कैंडिडेट के पास एक मौका रहेगा कि मैथ्स और रीजनिंग को सिर्फ क्वालिफाइंग, सिर्फ क्वालिफाइंग, और देखिए 30 परसेंट, पच्चीस परसेंट, बीस परसेंट इतना अगर परसेंट लेकर के आ गए, इसके बाद आपका भाग टू चेकिंग हो, भाग टू में आपका जो भी नंबर लेकर के आओगे उसी के आधार पर आपका मेरिट बनेगा। हर एक कैंडिडेट के लिए, चाहे वो पीएच कैंडिडेट हो, चाहे ईडब्ल्यूएस हो, चाहे ओबीसी चाहे जनरल हो, सभी के लिए गुड न्यूज है दोस्तों, मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट्स के लिए। अब इसके बाद आ जाता है, इसी से तो आपका मेरिट बन गया। मेरिट किसका बना? आपका मेरिट तो दोनों को बनेगा दोस्तों, एक Mts यानी कि मल्टीटास्किंग पोस्ट के लिए अप्लाई किया है और दूसरा आपका हवलदार। अब देखिए ये दोनों का मेरिट बना है, लेकिन हवलदार पोस्ट में एक और क्वालिफिकेशन है, वो है आपका फिजिकल यानी कि वॉकिंग। तो आपको चलना है उसमें तकरीबन 1600 मीटर या कुछ भी हो सकता है, कुछ भी दे सकते हैं, उनके ऊपर है। और इसका एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आना बाकी है। इसका एक शॉर्ट नोटिफिकेशन कैलेंडर के आधार पे एसएससी ने जारी किया है, उसमें आपको साफ-साफ बोल दिया है कि इसका ऑनलाइन फॉर्म, ऑनलाइन इसका फॉर्म दोस्तों कब भराएगा, तो इस वैकेंसी का Mts की ऑनलाइन जो फॉर्म है वो आपका 7 मई से 7 जून के बीच में आपका भराएगा, ठीक है। और जुलाई में आपका जुलाई 2024 में इसका रिटर्न exam है। तो अब भी से अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो 100% आप इसको सिलेक्शन ले लोगे, क्योंकि आपको टारगेट करना है सिर्फ जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश, ठीक है, ये दोनों को टारगेट करना है। तो इंग्लिश का आप अभी से तैयारी कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि 25 क्वेश्चन आएगा इंग्लिश में, 25 क्वेश्चन आएगा आपका जनरल अवेयरनेस में, इसी से मेरिट बनेगा। और सिर्फ और सिर्फ इसमें मैथ्स और रीजनिंग में आपका क्वालिफाइंग है, ठीक है। तो मैथ्स और रीजनिंग सिर्फ उतना ही सीख लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, बस आप क्वालिफाई हो सके। और बाकी अगर हो सके तो जनरल और इंग्लिश, जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश में फोकस कर दीजिए दोस्तों। अगर Mts जैसे जगह में Mts का पोस्ट हालांकि है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी आपका जो इन हैंड सैलरी है ना वो 30 प्लस मिलने वाली है दोस्तों, 30 प्लस, ठीक है। बहुत ही अच्छा वैकेंसी है, जरूर इसमें फॉर्म फिल कीजिएगा और तैयारी अभी से जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। किसी भी प्रकार का और अदर कुछ भी क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ आप 10th पास हो, चाहे आपका परसेंट थर्टी पर, थर्टी थ्री परसेंट ही क्यों ना रहे, आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो। सारा कैंडिडेट्स के लिए बता दूं। और इसमें जो पीएच कैंडिडेट है ना, उनके लिए एक बड़ी अच्छी मौका है। क्यों? क्योंकि इसमें कटअप उनकी संख्या ज्यादा कम जाती है। और देखिए एसएससी की और भी exam होता है, जैसे कि एसएससी सीजीएल हो गया जो ग्रेजुएट लेवल का होता है, एसएससी सीएचएसएल हो गया जो 12th लेवल के होता है। इन दोनों में आपका क्या होता है, आपका टाइपिंग मांगते हैं। तो आप सभी को पता होगा इन दोनों में टाइपिंग मांगता है। तो जब टाइपिंग मांगता है ना, तो आधा से ज्यादा कैंडिडेट टाइपिंग में फेल हो जाते हैं। तो उन सभी कैंडिडेट्स के लिए यही मौका है कि ये टाइपिंग को मारो गोली, इस वैकेंसी में कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आप 10वीं पास हो, आप इसके लिए एलिजिबल हो दोस्तों। इस वैकेंसी का सारा कुछ आप लोगों को मैं बता दिया दोस्तों, क्योंकि देखिए मेन इसमें सीजन 2 है, इसमें आपका ही दोस्तों सिलेक्शन है। एक अच्छा वैकेंसी है सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए ना। और आपका पोस्टिंग एक बार फिर से देख लीजिए, आपका पोस्टिंग दोस्तों ईडी हो गया, ईडी जो प्रवर्तन निदेशालय है, जो वहां पे रेड वेड मारते हैं ना, उसी के मुख्य ऑफिस में आपका पोस्टिंग रहेगा। दूसरा आपका हो गया इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो गया, आपका रक्षा मंत्रालय हो गया, ये सभी जगह में आप सभी का पोस्टिंग होता है दोस्तों Mts वाले कैंडिडेट के लिए। तो एक सुनहरा मौका है, जरूर इस भर्ती में फॉर्म फिल कर दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। आज के लिए बस इतना है। किसी भी प्रकार का आपके मन में अगर सवाल है तो जरूर कमेंट कीजिए। और इसका आप सभी को नोटिफिकेशन देखना है तो मैं इसका कैलेंडर Teligram चैनल में डाल दिया, वहां से जाकर के आप चेक कर सकते हैं दोस्तों।
आज के लिए बस इतना, फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई सरकारी नौकरी का अपडेट के साथ। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई सरकारी नौकरी का अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।